नंबर 10। दोस्तों अभी मौजूदा समय में भारत में लगभग छह सौ बिरानवे मिलियन एक्टिव इंटरनेट यूजर्स हैं। वहीं दूसरी तरफ अनुमान लगाया गया है कि 2025 तक ये आंकड़ा 900 मिलियन तक पार कर सकता है। और इतनी बड़ी आबादी, साथ ही भारत के ग्रामीण लोगों तक हाई स्पीड इंटरनेट पहुंचाना किसी भी प्राइवेट कंपनी के लिए असंभव के बराबर होगा। और अगर मान लो किसी प्राइवेट कंपनी ने पहुंचा भी दिया तो वो स्पीड और प्राइस अफोर्डेबिलिटी नहीं दे पाएगा जो भारत के ग्रामीण क्षेत्रों में जरूरत पड़ेगी। जिसको देखते हुए डिजिटल इंडिया प्रोग्राम के तहत भारत सरकार ने पूरे देश में ऑप्टिकल फाइबर बिछाने का निर्णय लिया है। यानी अब गवर्नमेंट का लक्ष्य है कि हर घर वाईफाई। दरअसल दोस्तों ये उसी तरह काम करेगा जैसे अभी हर घर में फ्री डिश टीवी काम करता है, सेम उसी तरह ग्रामीण क्षेत्रों में बहुत ही कम रुपए में भारत नेट के आने के बाद अब हर घर इंटरनेट का यूज कर पाएगा। और इसे घर घर तक पहुंचाने के लिए सिर्फ 100 से 500 रुपए अफोर्डेबल प्राइस रखा गया है। और दोस्तों आपको बता दें, इसके पूरा होते ही Bharat net project world largest rural broadband connectivity project बन जाएगा। इसके पूरा करने का लक्ष्य जून 2024 तक रखा गया है। नंबर 9, Hydrogen Train. दोस्तों भारत में मेट्रो ट्रेन और वंदे भारत ट्रेन के बाद सरकार एक और ट्रेन भारत में अगले साल ही ऑपरेट करने वाली है, जिसमें ना तो बिजली का खर्च आएगा और ना ही डीजल का। वैसे दोस्तों आपको बता दें, इसे 4 साल के ट्रायल के बाद भारत में लाया जा रहा है, जिसे फ्रांस की कंपनी एस्ट्रॉम द्वारा पहली बार बनाया गया था। और फ्रांस में इसकी सफलता के बाद अब भारत में भी स्वदेशी तकनीकों की मदद से यहाँ के इंजीनियर्स द्वारा इस Hydrogen Train को बनाया जा रहा है। मतलब बस इस ट्रेन के डिब्बे तैयार होते ही इसे भारतीय रेल को सौंप दिया जाएगा, जिसके बाद इसमें आप सफर तक कर सकते हैं। वैसे आपको बता दें, इस ट्रेन के चलने पर ना ही एक रुपए खर्च होगा और ना ही एक परसेंट का भी पॉल्यूशन फैलेगा। हालांकि फिलहाल अभी आप सोच रहे होंगे कि ये कैसे हो सकता है, तो आपको बता दें, भारतीय रेल हर साल दो सौ सैंतीस करोड़ लीटर डीजल की खपत करती है, जिससे पॉल्यूशन तो होता ही है, साथ ही इस तेल को मंगाने पर भारत का पैसा भी खर्च होता है, यानी देश का पैसा बाहर जाता है। इतना ही नहीं, इस ट्रेन में एक बार हाइड्रोजन भराने के बाद ये ट्रेन लगातार 1000 किलोमीटर तक चल सकती है, वो भी 140 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से। इस ट्रेन का फ्यूल मात्र 20 मिनट में फुल हो जाता है, जिसे दिसंबर 2023 तक भारत में चला दिया जाएगा। नंबर 8, नेशनल वाटरवेज। दोस्तों जिस तरीके से भारत में आबादी बढ़ रही है, उसी तरह से देश में आयात और निर्यात भी बढ़ रहा है। हालांकि अभी मौजूदा समय में हमारे देश में एक राज्य से दूसरे राज्य में सामान पहुंचाने के लिए सिर्फ दो ही रास्ते हैं, या तो रेल मार्ग या तो सड़क मार्ग। लेकिन यहाँ पब्लिक ट्रैफिक ज्यादा होने की वजह से कई बार प्रोडक्ट एक शहर से दूसरे शहर में पहुंचने में काफी देरी हो जाती है, जिसको ध्यान में रखते हुए अब भारत सरकार नेशनल वाटरवेज का निर्माण कर रही है पूर्वांचल के विकास के लिए, जिसमें राज्यों की नदियों द्वारा उसमें फ्लोटिंग यानी तैरता हुआ टर्मिनल बनाकर कनेक्टिविटी और प्रोडक्ट डिलीवरी को तेज किया जाएगा, जिसमें फिलहाल 4 राज्यों को शामिल किया गया है। पहला है वेस्ट बंगाल, दूसरा उत्तर प्रदेश, तीसरा झारखंड और चौथा है बिहार। और इन राज्यों में 18 फ्लोटिंग टर्मिनल बनाए जाएंगे। इतना ही नहीं, इस 1620 किलोमीटर के रूट पर 2 फिक्स आरसीसी भी होंगे, जिसे गंगा, भागीरथी और हुगली नदी के रास्ते से तैयार किया जा रहा है। और आपको बता दें, इस पूरे प्रोजेक्ट की जिम्मेदारी IWAI के पास है, यानी ये NWAI की निगरानी में बन रहा है। हालांकि आपको बता दें इसके अलावा भी चार और वाटरवेज की प्लानिंग चल रही है, जिसको बनाने में कुल लागत लगभग बयालीस सौ करोड़ की बताई जा रही है। नंबर सात, सिंगुला पास टनल। दोस्तों ये टनल समझ लीजिए हमारी इंडियन आर्मी के लिए एक वरदान के रूप में बनाया जा रहा है, क्योंकि यही वो देश का रास्ता है जहां ठंड के समय में काफी ज्यादा घुसपैठ होती है और कनेक्टिविटी खराब होने के कारण या कह लें ना होने के कारण इसका खामियाजा सीधा सीधा इंडियन आर्मी को भुगतना पड़ता है। दरअसल दोस्तों ये टनल हिमाचल और लद्दाख की जंस्कार की पादुम बस्ती को लाहौल की दरचा बस्ती से जोड़ता है और इसका निर्माण BRO यानी द बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन कर रही है, जो कि 135 किलोमीटर लंबा होगा, जिसमें लगभग 4.25 किलोमीटर लंबी एक सुरंग होगी। हालांकि आपको बता दें इंजीनियर्स द्वारा इसकी दूरी को और रिड्यूस करने की कोशिश की जा रही है, पर फिलहाल इसको बनाने की कुल लागत 1000 करोड़ रखी गई है और माना जा रहा है कि ये टनल जून 2025 तक पूरी तरह बनकर भी तैयार हो जाएगा, जिसके बनते ही हमारी आर्मी किसी भी महीने देश के सबसे टफेस्ट बॉर्डर से कनेक्ट रह पाएगी। नंबर छह, Delhi Amritsar Katra control access highway. दोस्तों प्रोजेक्ट की बात चल रही है और भारत में हाईवे का जिक्र ना हो ऐसा तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि भारत हर महीने या यूं कह ले कि हर दिन रोड्स और एक्सप्रेसवे में कोई ना कोई नया रिकॉर्ड बनाता ही जा रहा है और उसी एवज में एक हाईवे ये भी है जो कि दिल्ली बॉर्डर यानी बहादुरगढ़ से कनेक्ट होते हुए जम्मू एंड कश्मीर तक जाएगी, हरियाणा और पंजाब होते हुए। और आपको बता दें ये एक्सप्रेसवे बनते ही जो दिल्ली से कटरा की दूरी 727 किलोमीटर की थी वो घटकर महज 588 किलोमीटर की हो जाएगी। इतना ही नहीं, पहले इस दूरी को तय करने में 14 घंटे लगते थे, पर इस कंट्रोल एक्सप्रेसवे के बनते ही ये सफर सिर्फ 6 घंटे का रह जाएगा। साथ ही इस एक्सप्रेसवे को श्री गुरु रामदास जी इंटरनेशनल एयरपोर्ट से भी जोड़ा जा रहा है। साथ ही इस पूरे एक्सप्रेसवे पर आपको थोड़ी थोड़ी दूरी पर trauma centre, ambulance, fire brigade, traffic police, bus base, truck stops, interchanges with refreshment और तो और रिक्रिएशन फैसिलिटीज की भी सुविधा उपलब्ध कराई जा रही है, जिसको बनाने की कुल लागत पैंतीस हजार करोड़ रुपए बताई जा रही है और माना जा रहा है कि ये अक्टूबर 2023 तक बनकर पूरी तरह तैयार हो जाएगा। नंबर पाँच, Amritsar to Jamnagar expressway, totally controlled access. दोस्तों आपको बता दें कि ये एक्सप्रेसवे भारत की इकोनॉमी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दरअसल ऐसा इसलिए क्योंकि अभी नाम पढ़कर भले ही आपको ऐसा लग रहा होगा कि ये एक्सप्रेसवे एक स्टेट से दूसरे स्टेट को जोड़ रही है, पर ये एक्सप्रेसवे चार राज्य यानी पंजाब, हरियाणा, राजस्थान और गुजरात का सबसे बड़ा इकोनॉमिक कॉरिडोर माना जा रहा है। इतना ही नहीं, ये राजनीतिक रूप से भी काफी महत्वपूर्ण है क्योंकि ये एक्सप्रेसवे तीन बड़े ऑयल रिफाइनरी जैसे HMEL Bathinda, HPCL Barmer और RIL Jamnagar को भी जोड़ेगा। साथ ही अमृतसर और जामनगर की दूरी को भी कम करेगा। मतलब अभी जो दूरी 1430 किलोमीटर की है वो घटकर महज 1316 किलोमीटर की हो जाएगी। वैसे खराब कनेक्टिविटी के कारण जहां 26 घंटे लगते थे, वहीं इस एक्सप्रेसवे के बनते ही वो दूरी महज 13 घंटे में बदल जाएगी। हालांकि इसको पूरा होने का लक्ष्य सितंबर 2023 में रखा गया है, जिसकी कुल लागत अस्सी हजार करोड़ रुपए है। नंबर चार, जैतापुर न्यूक्लियर पावर प्लांट। दोस्तों इस प्रोजेक्ट के बारे में जानने के बाद आपको अपने देश पर काफी ज्यादा गर्व होगा। दरअसल ये न्यूक्लियर पावर प्लांट बनते ही ये भारत का ही नहीं दुनिया का सबसे पावरफुल न्यूक्लियर प्लांट बन जाएगा, जिसे महाराष्ट्र के रत्नागिरी में बनाया जा रहा है, क्योंकि अगर ये बन जाता है तो 9900 मेगावाट के उत्पादन क्षमता के हिसाब से दुनिया का सबसे बड़ा परमाणु ऊर्जा उत्पादन केंद्र होगा, जिसे एनपीसीआईएल द्वारा बनाया जा रहा है। और आप अभी पूरी तरह शॉक होने वाले हैं। दरअसल इस प्रोजेक्ट को बनाने की कॉस्टिंग 14 बिलियन यूएस डॉलर यानी 1.14 ट्रिलियन रुपए बताई जा रही है। हालांकि इस प्रोजेक्ट में फ्रांस समेत दुनिया की बहुत बड़ी बड़ी कंपनियां भारत को सपोर्ट कर रही हैं। हालांकि हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि वर्ल्ड रिपोर्ट के हिसाब से इलेक्ट्रिक व्हीकल का सबसे बड़ा मार्केट पूरी दुनिया भारत को ही समझ रही है और इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को चलाने के लिए पूरे देश में बिजली की बहुत ही बड़ी जरूरत आने वाली है। शायद इसीलिए भारत के इस प्रोजेक्ट में दुनिया की हर बड़ी कार कंपनी मौजूदा समय में निवेश कर रही है। वैसे इस प्लांट का कंस्ट्रक्शन 2018 में ही शुरू हो जाता, पर लोकल लोगों के खिलाफ होने और प्रोटेस्ट की वजह से इस प्रोजेक्ट में डिले हो गया है। दरअसल इसके पीछे का सबसे बड़ा कारण है इतने बड़े प्रोजेक्ट से अमेरिका समेत कई बड़े बड़े देशों को भारत से दिक्कत हो रही है, क्योंकि अगर भारत दुनिया का सबसे बड़ा न्यूक्लियर पावर प्लांट बना लेता है तो इससे अमेरिका के सुपर पावर पर दाग लग जाएगा। इसलिए एंटी न्यूक्लियर एक्टिविस्ट द्वारा इन्वायरमेंटल इफेक्ट की आड़ में वो कई बार ग्लोबल लेवल पर इसे रोकने की कोशिश तक कर चुके हैं, लेकिन इसके बावजूद इस प्रोजेक्ट पर फिलहाल काम शुरू है। वैसे दोस्तों हम सबका दायित्व बनता है कि ये वीडियो हम अपने पूरे देश में फैलाएं ताकि इस प्रोजेक्ट को हमारा पूरा देश सपोर्ट करे। नंबर तीन, केदारनाथ। केदारनाथ सनातन धर्म के लिए कितना महत्वपूर्ण और पूजनीय स्थान है, जिसको ध्यान में रखते हुए इसके रीडेवलपमेंट का फैसला लिया गया और अब इंटरनेशनल लेवल पर केदारनाथ धाम का निर्माण किया जा रहा है, जिसे हर आपदा और श्रद्धालुओं की जरूरत को देखते हुए हर परिस्थितियों के लड़ने के हिसाब से निर्माण किया जा रहा है, जिसमें आधुनिक पुलिस स्टेशन, आधुनिक सीढ़ियों के साथ 70 फीट चौड़ा और लगभग 840 फीट सीढ़ियों का निर्माण हो रहा है मंदिर की गलियों में। और आपको जानकर हैरानी होगी कि इसमें आपदा के वक्त फैले पत्थरों का ही उपयोग किया जा रहा है। यहाँ तक कि दो नदियों के संगम के बीच 10 फीट ऊंचा ब्यास प्लाजा का भी निर्माण हो रहा है। और बात सिर्फ यहीं खत्म नहीं हो जाएगी, बाढ़ की सुरक्षा के लिए मंदिर को द्वीप के आकार में निर्माण किया जा रहा है। साथ ही मंदिर के दोनों तरफ ऊंची दीवार का निर्माण किया जा रहा है ताकि नदी का पानी या बाढ़ का पानी इस तरफ ना आ पाए। इसके अलावा उच्च स्तरीय हॉस्पिटल, रुकने और खान पान की सेवा का भी निर्माण हो रहा है। और दोस्तों आपको बता दें, केदारनाथ धाम जो कि हमारे लिए काफी जरूरी है, इसको बनाने की कुल लागत एक करोड़ रुपए रखी गई है। और आपको बता दें, इसी बजट में संगम नदी के बीच विशाल स्नान घर का भी निर्माण होगा। वैसे दोस्तों आपको बता दें, इसमें कई चीजों का निर्माण फिलहाल पूरा भी हो चुका है। नंबर दो, आरसीए स्टेडियम। दोस्तों बेशक से भारत में आज की तारीख में हजारों तरह के गेम खेले जाते हो, पर यह बात तो हम सभी अच्छे से जानते हैं कि क्रिकेट जितनी लोकप्रियता और बीसीसीआई और सरकार को जितनी कमाई क्रिकेट जैसे गेम से आती है, उसके आधे का आधा भी किसी दूसरे खेल से नहीं आती है। जिसको देखते हुए पहले एक दिन में एक मैच हुआ करते थे, लेकिन अब एक दिन में ही दो टीम बनाकर दो क्रिकेट मैच होते हैं। और ये बात अब हर बिजनेसमैन को समझ आ गई है, जिस वजह से आज भारत में कई क्रिकेट स्टेडियम बनाए जा रहे हैं। उसी में से एक है आरसीए क्रिकेट स्टेडियम। दरअसल दोस्तों आपको बता दें कि इसे वर्ल्ड लेवल पर डिजाइन किया जा रहा है, जिसमें लगभग पिछहत्तर हजार दर्शकों की बैठने की सुविधा तक दी जा रही है। और रिपोर्ट्स की माने तो जब ये स्टेडियम पूरी तरह बनकर तैयार हो जाएगा तो ये दुनिया का तीसरा और भारत का दूसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम होगा। वैसे आपको बता दें कि दुनिया के 10 सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम में से सात तो भारत से ही है। वैसे दोस्तों हमने इस पर पहले ही वीडियो बना रखी है, अगर आप जानने में इंटरेस्टेड हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। लेकिन फिलहाल आपको बता दें, इस स्टेडियम में practice ground, hostel, sports club और जिम की सुविधाएं होगी, जिसको पूरी तरह बनाने की लागत 630 करोड़ रुपए बताई जा रही है, जिसमें राजस्थान गवर्नमेंट, बीसीसीआई और कई बड़े बड़े बिजनेसमैन ने निवेश किया है। नंबर एक, sangrur cbg plant. दोस्तों भारत में जिस तरीके से Hydrogen Train चलाने की योजना है, साथ ही बढ़ते तेल के रेट पर लगाम लगाने के लिए इथेनॉल और देश की बढ़ती आबादी की पूर्ति के लिए नेचुरल गैस की आने वाले समय बहुत ज्यादा जरूरत पड़ने वाली है, वरना बढ़ते पेट्रोल डीजल की रेट की वजह से आज जो चीज हमें दस रुपए में पड़ती है, आने वाले आठ सालों में सेम यही चीज बीस रुपए की हो जाएगी। और शायद इसी को नियंत्रण करने के लिए भारत में एशिया का सबसे बड़ा यानी कि कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट बनाया जा रहा है, जिससे भारत में इंडस्ट्रियल और ऑटोमोटिव सेक्टर में रेवोल्यूशन आ जाएगा, क्योंकि इससे उनकी कॉस्टिंग में काफी ज्यादा कमी आ जाएगी। वैसे ये प्लांट कितना बड़ा है इसका अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि इस प्लांट पर एफडीआई ने 200 करोड़ रुपए का निवेश किया है और ये पंजाब के संगरूर में लगभग 20 एकड़ से भी बड़े एरिया में बनकर तैयार हो रहा है, जिससे वहां के सैकड़ों लोगों को रोजगार मिलेगा। साथ ही ये प्लांट के बनते ही पैंतालीस सौ एकड़ में पराली जलाने को भी कम करेगा, जिससे दिल्ली, हरियाणा और पंजाब के पॉल्यूशन में काफी ज्यादा सुधार आएगा, क्योंकि ये प्लांट पर डे छह टन टीपीडी सीबीजी प्रोड्यूस करेगी।